नमस्कार दोस्तों, आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पर जहाँ पे आपको battery saving tips and tricks के बारे में बताया जाता है। लेकिन कई बार दोस्तों हमारे डिवाइस की बैटरी ही ख़राब होती है और हमें पता नहीं होता है, और ऐसे में हम कितनी भी टिप्स एंड ट्रिक्स अपने फ़ोन में अप्लाई कर लें, बैटरी नहीं रुकने वाली। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने रनिंग स्मार्टफोन के अंदर बैटरी को कैसे चेक कर पाएंगे, जैसे आईफोन में battery health चेक करते हैं। तो हर एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन के अंदर अगर आप सेटिंग में बैटरी में जाते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपकी बैटरी कितनी देर चलेगी और कौन सी एप्लीकेशन कितनी बैटरी कंज्यूम कर रही है। लेकिन ये देखने के लिए कि बैटरी सही है या नहीं, आपको अपने Samsung स्मार्टफोन के अंदर गैलेक्सी ऐप स्टोर के ऊपर जाना है। याद रहे दोस्तों, प्ले स्टोर पे नहीं जाना है आपको, गैलेक्सी ऐप स्टोर के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन सर्च करनी है Samsung members. तो ध्यान से आप दोस्तों लोगो देख लीजिए इस एप्लीकेशन का, इस तरह का एम बना हुआ है और सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। तो डिपेंडिंग ऑन इंटरनेट कनेक्शन दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेती है ये एप्लीकेशन डाउनलोड एंड इंस्टॉल होने में, लेकिन ट्रस्ट मी बहुत ही यूज़फुल एप्लीकेशन है ये। Samsung की तरफ से आपको जितने भी बेनिफिट्स मिलने वाले हैं वो आप इस एप्लीकेशन में देख सकते हैं, अपडेट्स वगैरह देख सकते हैं। तो इस तरह का इंटरफेस आएगा दोस्तों और यहाँ पे बेनिफिट्स, न्यूज़ एंड टिप्स और डायग्नोस्टिक्स। तो हमें सिंपली डायग्नोस्टिक्स में जाना है, फिर आपको जाना है फ़ोन डायग्नोस्टिक्स में। यहाँ तीन ऑप्शन है, तीनों बहुत यूज़फुल है। फ़ोन डायग्नोस्टिक्स में आपको इस तरह का मेन्यू मिलेगा, सबसे नीचे जाना है आपको बैटरी स्टेटस वाले ऑप्शन में। तो सिंपली यहाँ पे दोस्तों आप हर एक हार्डवेयर बेसिकली चेक कर सकते हैं। तो अभी हम बैटरी की बात कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों बैटरी वाले सेक्शन में आते ही आप देख रहे हैं बैटरी जो है इस डिवाइस की वो नॉर्मल है, लाइफ गुड है, कैपेसिटी यहाँ पे 5000 थाउजेंड एम ए एच है। और आप स्टार्ट अगेन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप देखेंगे दोबारा से सेम रिजल्ट आया है, which means कि ये एप्लीकेशन ओपन होते ही आपको एकदम करेक्ट रिजल्ट दिखाती है। इसके अलावा दोस्तों app battery usage and diagnostics में अगर कोई एप्लीकेशन बेकार में बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम कर रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ऐप सेफ्टी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की चीज़ें हैं ये, बहुत ही कमाल के ऑप्शन है तीनों, आप ज़रूर एक बार अपने डिवाइस में ट्राई करें। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी होगी। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसी ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।